इस हेल्दी सी रेसिपीज़ को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो बड़ा चम्मच साबूदाना को एक घंटे पहले भिगो के रख दिया था और साबूदाना अच्छे से यहाँ पे फूल के डबल हो चुका है और इसे मैंने तीन से चार बार अच्छे से पानी से वॉश करके रख दिया था। तो डायरेक्टली साबूदाना को एक पैन के अंदर में हमें ऐड कर देना है। इसमें भिगे हुए पानी को भी रहने देना है। साथ में थोड़ी सी और इसमें पानी ऐड करते हुए गैस को ऑन करते हुए इसे मीडियम टू लो फ्लेम में पकाना चालू करना है। इस तरह से चलाते हुए लगातार पकाएंगे, ढकते हुए पकाने की इसे आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, नहीं तो फूड तले सी लग सकती है और इसका स्वाद ख़राब हो सकता है। लगभग इसे एक से दो मिनट हमें पकाना है। तो यहाँ पे फूड में उबाल आना चालू हो गया है और हल्का सा साबूदाना यहाँ पे ट्रांसपेरेंट होने लगा है। बस इसी टाइम पे हमें इसके अंदर में अब ऐड कर देना है मेजर करते हुए मिल्क, काउ मिल्क या तो फिर हमें बेबी मिल्क ऐड करना है। तो यहाँ पे हमने काउ मिल्क लिया है, बड़ा ग्लास का आधा ग्लास। आप दूध का क्वांटिटी कम या ज़्यादा करके इसमें मिला सकते हैं। दूध ऐड करने के बाद में अच्छे से चलाते हुए मिक्सअप करते हुए इसे दोबारा से हमें लगातार पकाना है और इस टाइम गैस का फ्लेम को लो ही रखेंगे और लगातार इस तरह से चलाते हुए हमें कुक करना है। अगर हम चलाने का प्रोसेस बंद कर देंगे तो फूड तली से लग सकता है और इसका स्वाद ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पे हमने कुक करते हुए फूड को दो से तीन मिनट हो चुका है और फूड में दोबारा से यहाँ पे बबल्स यानी कि उबाल आने लगा है। फूड को यहाँ पे हमने कुक करते हुए चार मिनट हो चुका है। अब इसके अंदर मैं ऐड कर देंगे यहाँ पे नट्स पाउडर। हमने छोटा एक चम्मच बराबर ड्राई फ्रूट पाउडर मिला दिया है। अब इस ड्राई फ्रूट पाउडर को ऐड करने के बाद में अच्छे से दोबारा से मिक्सअप करते हुए एक से दो मिनट और पकाएंगे। तो टोटल हमने यहाँ पे फूड को पाँच से छः मिनट पका लिया है और फूड का कंसिस्टेंसी जो है गाढ़ा होने लगा है। अब गैस का फ्लेम को एकदम धीमा कर देंगे और उसके बाद में इसके अंदर में ऐड करेंगे मीठा के लिए जाजरी पाउडर। आप यहाँ पे जाजरी पाउडर का जगह में धागा वाला मिश्री भी ऐड कर सकते हैं, साथ में इसके अंदर में खजूर का मीठा भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप ये फूड 10 महीने से नीचे का बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें मीठा या तो नमकीन कुछ भी ना ऐड करें। अगर आप इस फूड को 10 महीने से ऊपर के बच्चों के लिए तैयार कर रहे हैं तो आप इसके अंदर में मीठा ऐड कर सकते हैं। जाजरी पाउडर ऐड करने के बाद में लगातार इसे अच्छे से मिक्सअप करेंगे और दोबारा से एक मिनट पका लेंगे। तो टोटल जाजरी पाउडर ऐड करने के बाद में दोबारा से एक मिनट पका लिया है। अब गैस का फ्लेम को ऑफ कर देंगे और यहाँ पे सारा फूड को हम ठंडा होने देंगे।
तो और फ़ूड जैसे जैसे ठंडा होने लगेगा वैसे वैसे गाढ़ा फॉर्म में आएगा। तो लीजिए अब हमारा हेल्दी फ़ूड बन के बिल्कुल भी तैयार है। इसे आप 10 महीने से लेकर 2 साल तक के बच्चों को कभी भी दिन में एक बार बनाकर दे सकते हैं। इसे खिलाने से बेबी का वज़न तेज़ी से बढ़ेगा, साथ में बेबी को भरपूर मात्रा में कैल्शियम मिलेगा, जिससे कि बेबी का हड्डियाँ मजबूत होने में मदद करेगा और इसे खाकर बेबी को अच्छी नींद भी आएंगी और ये स्वाद में भी काफ़ी लाजवाब है। तो इस हेल्दी सी फूड को आप भी अपने बच्चों में ट्राई कर सकते हैं। इस हेल्दी सी मिल्क ड्रिंक को बनाने के लिए सबसे पहले हम इसे और ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए यहाँ पे पसंद के जितने भी ड्राई फ्रूट होंगे ना, सारे को हम यहाँ पे भिगो के रख देंगे। हमने इसे नाइट में भिगो के रख दिया था। अब सबसे पहले हमें बादाम का छिलका जो है उतार लेना है। ड्राई फ्रूट का क्वांटिटी आप अपना बेबी का इसका अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा करके ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पे दो पीस बादाम ले लिया है और साथ में दो पीस काजू, आधा पीस अखरोट और चार से पाँच यहाँ पे किशमिश और दो यहाँ पे लिया है मैंने पिस्ता। तो सारा ड्राई फ्रूट हमारा छिलका उतर के रेडी हो चुका है। इसे ऐड करेंगे मिक्सी जार में। सारा ड्राई फ्रूट को हमने मिक्सी जार में ऐड कर दिया है। अब इसके अंदर में ऐड करेंगे साबूदाना, जिसे हमने एक घंटा पहले भिगो के रख दिया था। साबूदाना का क्वांटिटी आप यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, बस एक या दो चम्मच बराबर ही इसे लेना है। तो हमने यहाँ पे एक चम्मच साबूदाना को भिगाया था तो ये फूल के डबल हो गया है। थोड़ी सी पानी ऐड करते हुए इसे अच्छे से प्यूरी का फॉर्म में ला लेना है। अब एक स्टेनर रखेंगे पेन का ऊपर में और पिसा हुआ प्यूरी को इस तरह से छान लेंगे। थोड़ा सा और पानी ऐड करते हुए इसे अच्छे से छान लेंगे और जितने भी लम्स है इसे अलग कर देंगे और जितने भी स्मूथ प्यूरी है ना उसे इकट्ठा कर लेंगे। तो सारा लम्स एक तरफ हो गया है और जितने भी स्मूथ प्यूरी है एक पेन में हमने ले लिया है। अब इसमें और थोड़ा सा पानी ऐड कर लेना है और अच्छे से इसे फेंट लेना है, यानी कि मिक्सअप कर लेना है। अब गैस को ऑन करेंगे और ये साबूदाना और ड्राई फ्रूट्स मिक्स प्यूरी को बिठाते हुए अच्छे से एकदम धीमी आंच में हमें कंटिन्यू पकाना है। चलाने का प्रोसेस बिल्कुल नहीं रुकना है, नहीं तो फिर फूड जल सकता है, यानी कि तली से साबूदाना चिपक सकता है। इससे जो फूड का यानी कि मिल्क का टेस्ट जो है ख़राब हो सकता है। इस तरह से हमें टोटल इसे पाँच से छः मिनट पका लेना है, जब तक कि यहाँ पे हमने पकाते हुए तीन मिनट हो चुका है और साबूदाना में एक बबल्स यानी कि उबाल आना चालू हो चुका है। यहाँ पे अच्छे से उबाल आ चुका है। टोटल हमने अभी इसे पकाते हुए चार से पाँच मिनट हो चुका है और ये सारा साबूदाना और ड्राई फ्रूट का जो प्यूरी है अच्छे से गाढ़ा फॉर्म में आ रहा है।
इसे ढकते हुए बिल्कुल हमें पकाना नहीं है, खुले में ही पकाना है। तो टोटल हमने इसे पाँच से छः मिनट पका लिया है। यहाँ पे इस तरह से गाढ़ा फॉर्म में आ जाना चाहिए प्यूरी को। इससे थोड़ा और ज़्यादा गाढ़ा भी अगर आप करोगे तो भी चलेगा। अब गैस का फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और इस प्यूरी को ठंडा होने नहीं देना है। बस जैसे ही गैस बंद कर दिया है वैसे ही हमें जितना बेबी को मिल्क पिलाना है उतना ही दूध का क्वांटिटी लेते हुए इसमें मिक्सअप कर देना है। और दूध का जो टेम्परेचर है मीडियम होना चाहिए, ठंडा दूध बिल्कुल नहीं लेंगे। इसमें दूध ऐड करते हुए इस तरह से फटाफट से हमें मिक्सअप कर देना है। फटाफट से मिक्सअप कर देना है। यहाँ पे दूध मीडियम टेम्परेचर का हो गया है, यानी कि बेबी को हम पिला सके इतना ही टेम्परेचर का दूध बन के रेडी हो चुका है। तो अब इसे हम निकालेंगे और इस तरह से एक कप में लेंगे और सर्व करेंगे। तो लीजिए, अब ये हेल्दी मिल्क ड्रिंक तैयार हो चुका है। अगर आपका बेबी बहुत छोटा है तो उसे आप बोतल से दे सकते हैं। अगर आपका बेबी एक साल से ऊपर का है, यानी कि आपका बेबी ग्लास यानी कप से पी सकता है, तो उसे आप कप में पिला सकते हैं। और इसे थोड़ी सी फ्लेवर देने के लिए आप इसके अंदर में थोड़ी सी हनी यानी कि शहद मिला सकते हैं। इस तरह से अगर थोड़ी सी फ्लेवर देने के लिए हनी मिक्सअप करोगे तो हनी बेबी की सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इससे सर्दी जुकाम से भी बचाव होता है, तो इससे फ्लेवर भी बढ़ता है और बेबी इसे लेने के लिए कभी भी मना नहीं करेंगे। तो इस हेल्दी सी ड्रिंक को आप दिन में एक बार बनाकर दे सकते हैं, सुबह या तो फिर शाम में सोने से पहले। इसे पिलाने से आपका बेबी का वज़न तेज़ी से बढ़ेगा, साथ में हड्डियाँ मजबूत होंगी और बेबी का कलर और हाइट भी इंक्रीज़ होगा साथ ही में, और ये टेस्ट में भी बहुत ही अच्छा है। अगर आपका बेबी बिल्कुल भी दूध लेना नहीं मानती है या तो फिर मना करती है, आप इस तरह से एक बार ट्राई करके देखिए, ज़रूर लेने लगेंगी। इस फूड को बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन को रेडी करेंगे। अब इसके अंदर में हमें मिला देना है भिगो के रखा हुआ साबूदाना। तो साबूदाना बहुत ही अच्छे से भीग के रेडी है, जिसे हमने दो घंटा पहले भिगो के रख दिया था। आप साबूदाना का क्वांटिटी आप अपना बेबी का डाइट का अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने बड़ा तीन चम्मच बराबर साबूदाना को ले लिया है। सारा भिगा हुआ साबूदाना को इस तरह से पैन के अंदर में डायरेक्टली मिला देंगे। अब इसके अंदर में हमें ऐड करना है थोड़ी सी पानी। पानी लगभग मैंने छोटा आधा ग्लास मिला लिया है, बहुत ज़्यादा हमें यहाँ पे पानी ऐड नहीं करना है। तो इस पानी में लगातार चलाते हुए हमें पकाना है, उससे पहले हमें गैस को ऑन कर देना है।
और लो टू मीडियम फ्लेम में इसे लगातार हमें चलाते हुए कुक करना है। यहाँ पे हमने लगातार यहाँ पे चलाते हुए कुक करते हुए लगभग दो से तीन मिनट हो चुका है। तो यहाँ पे साबूदाना अच्छे से फूल गया है, यानी कि ट्रांसपेरेंट हो चुका है और धीरे धीरे ये गाढ़ा फॉर्म में आने लगा है और इसी टाइम पे हमें मिला देना है। यहाँ पे हमने बनाना को छोटे छोटे पीसेस में कट करके रख लिया था, इसी बनाना को हमें ऐड कर देना है। बनाना का क्वांटिटी भी आप अपना बेबी का अकॉर्डिंग ले सकते, कम या ज़्यादा। अगर आपका बेबी ज़्यादा मीठा नहीं पसंद करता है तो यहाँ पे बनाना का क्वांटिटी आप कम करके ले सकते हैं। बनाना ऐड करने के बाद हमने अब यहाँ पे टोटल फ़ूड को पकाते हुए चार से पाँच मिनट हो चुका है और सारा चीज़ अच्छे से कुक हो चुका है। अब गैस का फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इस फ़ूड को ठंडा होने देंगे और जितना भी पानी था इसके अंदर में साबूदाना ने एब्सॉर्ब कर लिया है। अब इस फ़ूड को ठंडा होने देंगे और यहाँ पे मिक्सी जार लेंगे और इस पके हुए फ़ूड को इसके अंदर में ऐड कर देंगे। अब इसके अंदर में ऐड करेंगे हमने यहाँ पे दो पीस बादाम और एक पीस अखरोट को पहले से भिगो के रखा था और इसका छिलका उतारते हुए हमें छोटे छोटे पीस में काटते हुए इसको ऐड करना है और साथ में ऐड करेंगे काउ मिल्क। आपका बेबी बेबी मिल्क लेना पसंद करता है तो आप कोई भी मिल्क इसमें ऐड कर सकते हैं। अब मिल्क ऐड करने के बाद में ढक्कन को बंद करते हुए इसे इस तरह से बारीकी से पीस लेंगे। अगर आपको फ़ूड का कंसिस्टेंसी ज़्यादा गाढ़ा लगे तो इसमें और ज़्यादा आप यहाँ पे दूध ऐड करके इसको एडजस्ट करके बेबी को दे सकते हैं। तो लीजिए अब हमारा फ़ूड बिल्कुल तैयार है बेबी को देने के लिए। देखा ना इसे बनाना कितना आसान है और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। आपका बेबी का वज़न नहीं बढ़ रहा है, क्या बहुत ही दुबला पतला है आपका बेबी और बेबी को कितना भी खिलाने से सब कुछ खिला लिया आपने फिर भी वज़न नहीं बढ़ रहा है। तो इस तरह से हफ्ते में आप चार से पाँच दिन इस फूड को दिन में एक बार बना कर देंगे तो बेबी का वज़न तेज़ी से बढ़ेगा, बेबी का कलर भी इंक्रीज़ होगा, हाइट भी इंक्रीज़ होगा और हड्डियाँ मजबूत होंगी और ये पचाने में भी काफ़ी इजी है। आप इस फूड को सात महीने से लेकर दो साल तक के बच्चों को कभी भी दिन में एक बार बनाकर दे सकते हैं। तो डियर पेरेंट्स, इस हेल्दी सी रेसिपीज़ को आप भी अपने बच्चों में ज़रूर ट्राई करें और आज का रेसिपीज़ आपको कैसा लगा अपना फीडबैक ज़रूर दें और ऐसे ही न्यू और हेल्दी रेसिपी सबसे पहले पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.